Hello everyone and welcome to DSGuruji. Rajasthan GK special test classes में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। इसमें आपसे राजस्थान जीके के 100 Most Important Questions पूछे जाएंगे, जिसका करेक्ट आंसर आपको बताना है। इन क्वेश्चंस का पीडीएफ आप हमारी Website से डाउनलोड कर सकते हो। हमारी Website है www.dsguruji.com, जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। वहां से आप इसका पीडीएफ डाउनलोड कर सकते हो और ये क्वेश्चंस एग्जामिनेशंस के लिए काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट है। तो शुरुआत करते हैं राजस्थान जीके के महत्वपूर्ण प्रश्नों की। पहला प्रश्न है, महाकवि बिहारी का प्रासाद कहाँ पर स्थित है? महाकवि बिहारी का प्रासाद स्थित है आमेर में। ए ऑप्शन इस क्वेश्चन में करेक्ट होगा। अगला अपना प्रश्न है, सामोद महल किसके द्वारा बनवाया गया था? सामोद महल के किसके द्वारा निर्माण करवाया गया था? इस महल का निर्माण करवाया गया था राजा बिहारी दास के द्वारा। बी ऑप्शन इस क्वेश्चन में करेक्ट होगा। अगला प्रश्न है, राम सिंह तख्ते शाही महल कहाँ पर स्थित है? राम सिंह तख्ते शाही महल की अगर बात की जाए तो यह महल स्थित है मोती डूंगरी जयपुर में। ए ऑप्शन इस क्वेश्चन में करेक्ट होगा। अगला प्रश्न है, जयपुर सिटी पैलेस परिसर में प्रीतम निवास महल का निर्माण किसके द्वारा करवाया गया था? ध्यान रखिएगा, जयपुर सिटी पैलेस परिसर में प्रीतम निवास महल का निर्माण हुआ है और वहां पर स्थित है ये महल। और इसका जो निर्माण करवाया गया था, इसका निर्माण करवाया गया था सवाई प्रताप सिंह के द्वारा। सी ऑप्शन इस क्वेश्चन में करेक्ट होगा। जयपुर में अल्बर्ट म्यूजियम का उद्घाटन किसने किया था? जयपुर में अल्बर्ट म्यूजियम का उद्घाटन करने वाले व्यक्ति हैं sir Edward Bradford. C option इस क्वेश्चन में करेक्ट होगा। अल्बर्ट म्यूजियम में संरक्षित ईरान का बहुमूल्य गलीचा शाह द्वारा भेंट किया गया था। ईरान का बहुमूल्य गलीचा शाह द्वारा भेंट किया गया था मिर्जा राजा जयसिंह को। ए ऑप्शन इस क्वेश्चन में करेक्ट होगा। अगला प्रश्न है, जयपुर के शासकों का शाही शमशान घाट कौन सा है? जयपुर के शासकों का शाही शमशान घाट की अगर बात की जाए तो इनका शाही शमशान घाट है गेटोर की छतरियां। डी ऑप्शन इस क्वेश्चन में करेक्ट होगा। अकबर के मृगया महल कहाँ पर स्थित है? अकबर के मृगया महल की अगर बात की जाए तो इनका मृगया महल स्थित है रूपवास में। बी ऑप्शन इस क्वेश्चन में करेक्ट होगा। लोधी मीनार कहाँ पर स्थित है? लोधी मीनार की अगर बात की जाए तो लोधी मीनार स्थित है बयाना में। बी ऑप्शन इस क्वेश्चन में करेक्ट होगा। अगला प्रश्न है, किस नदी के पास स्थित है? खानवा जो है ये किस नदी के पास स्थित है? खानवा स्थित है गंभीर नदी के पास। डी ऑप्शन इस क्वेश्चन में करेक्ट होगा। राजस्थान का वह किला जिसे अंग्रेज सेना नहीं जीत सकी थी, वो किला जिसे अंग्रेजों की सेना नहीं जीत सकी थी वो किला है भरतपुर का जिला, जिसे कोई भी जीत नहीं पाया था। बी ऑप्शन इस क्वेश्चन में करेक्ट होगा।
राज्य की टेक्सटाइल सिटी एवं राजस्थान का मैनचेस्टर किसे कहा जाता है? राजस्थान की टेक्सटाइल सिटी और राजस्थान का मैनचेस्टर कहा जाता है भीलवाड़ा को। सी ऑप्शन इस क्वेश्चन में करेक्ट होगा। अगला प्रश्न है, पगबावड़ी स्थित है। पगबावड़ी कहाँ पर स्थित है? पगबावड़ी स्थित है मोकलसर बाड़मेर में। सी ऑप्शन इस क्वेश्चन में करेक्ट होगा। जगन्नाथ कछवाहा की बत्तीस खंभों की छतरी कहाँ पर है? जगन्नाथ कछवाहा की बत्तीस खंभों की छतरी स्थित है मांडलगढ़ भीलवाड़ा में। सी ऑप्शन इस क्वेश्चन में करेक्ट होगा। प्रसिद्ध स्वतंत्रता सेनानी केसरी सिंह बारहठ एवं प्रताप सिंह बारहठ की हवेली कहाँ पर स्थित है? प्रसिद्ध स्वतंत्रता सेनानी है, उनका नाम है केसरी सिंह बारहठ और प्रताप सिंह बारहठ। इनकी हवेली स्थित है भीलवाड़ा में। बी ऑप्शन इस क्वेश्चन में करेक्ट होगा। लव गार्डन कहाँ पर स्थित है? लव गार्डन की अगर बात की जाए तो ये भीलवाड़ा में स्थित है। बी ऑप्शन इस क्वेश्चन में करेक्ट होगा। शाहपुर भीलवाड़ा में स्थित चमना बावड़ी का निर्माण किसके द्वारा करवाया गया था? चमना बावड़ी की अगर बात की जाए तो चमना बावड़ी का निर्माण करवाया गया था महाराजा उम्मेद सिंह प्रथम के द्वारा। सी ऑप्शन इस क्वेश्चन में करेक्ट होगा। अगला प्रश्न है, रूठी रानी का महल कहाँ पर स्थित है? रूठी रानी का महल क्या क्या कहलाता है? इसे अन्य किस नाम से जाना जाता है? तो इसे जाना जाता है धोड़का यशोदा देव की पट भीलवाड़ा। डी ऑप्शन इस क्वेश्चन में करेक्ट होगा। अगला प्रश्न है, पाषाणकालीन अवशेषों के कारण विश्वविख्यात महासतियों का टीला नाम का स्थल कहाँ स्थित है? ये पाषाणकालीन अवशेषों के कारण फेमस है और यहाँ पर विश्वविख्यात महासतियों का टीला नाम का एक स्थल है और ये स्थल है बागोर भीलवाड़ा में ये स्थित है। बी ऑप्शन इसमें करेक्ट होगा। हाड़ौती का सुरंगा मेला कहा जाता है? हाड़ौती का सुरंगा मेला कहा जाता है चंद्रभागा मेला को। बी ऑप्शन इस क्वेश्चन में करेक्ट होगा। सिटी ऑफ बेल्स के नाम से कौन प्रसिद्ध है? क्या प्रसिद्ध है? सिटी ऑफ बेल्स के नाम से जो शहर प्रसिद्ध है उसका नाम है झाला झालरापाटन। ए ऑप्शन इस क्वेश्चन में करेक्ट होगा। अगला प्रश्न है, संत मीठे शाह की दरगाह कहाँ पर स्थित है? संत मीठे शाह की दरगाह की अगर बात की जाए तो मीठे शाह की दरगाह स्थित है गागरोन का दुर्ग झालावाड़ में। बी ऑप्शन इसमें करेक्ट होगा। चौबीस कोसी परिक्रमा कहाँ की प्रसिद्ध है? चौबीस कोसी परिक्रमा प्रसिद्ध है लोहारगल झुंझुनू की। बी ऑप्शन इसमें करेक्ट होगा। बांगड़ का धनी कहा जाता है। बांगड़ का धनी किसे कहा जाता है? बांगड़ का धनी कहा जाता है बाबा शक्कर पीर को। डी ऑप्शन इस क्वेश्चन में करेक्ट होगा। खेतड़ी में कौन से संत सुधारक आए थे? खेतड़ी में संत सुधारक की अगर बात की जाए तो खेतड़ी में संत सुधारक आए थे स्वामी विवेकानंद जी। ए ऑप्शन इस क्वेश्चन में करेक्ट होगा। पन्नालाल शाह का तालाब कहाँ पर स्थित है? पन्नालाल शाह के तालाब की अगर बात की जाए जिनका तालाब स्थित है खेतड़ी में। ए ऑप्शन इस क्वेश्चन में करेक्ट होगा।
लखनऊ जैसी भूल भुलैया एवं जयपुर के हवा महल की झलक देखने को मिलती है। लखनऊ जैसी भूल भुलैया और जयपुर के हवा महल की झलक जो देखने को मिलती है ये मिलती है खेतरी महल झुंझुनू में। बी ऑप्शन इस क्वेश्चन में करेक्ट होगा। झुंझुनू संबोधि धाम कहाँ स्थित है? झुंझुनू संबोधि धाम स्थित है जोधपुर में। सी ऑप्शन इस क्वेश्चन में करेक्ट होगा। जोधपुर में नाथ संप्रदाय का प्रमुख तीर्थ कहाँ स्थल है, कहाँ स्थित है? नाथ संप्रदाय का प्रमुख तीर्थ स्थित है महामंदिर में। सी ऑप्शन इस क्वेश्चन में करेक्ट होगा। चीतर पैलेस के नाम से क्या प्रसिद्ध है? चीतर पैलेस की अगर बात की जाए तो चीतर पैलेस के नाम से प्रसिद्ध है उम्मेद भवन। बी ऑप्शन इस क्वेश्चन में करेक्ट होगा। जिले में खारी नदी के तट पर स्थित कौन सा मंदिर गुर्जर जाति के विशेष श्रद्धा का केंद्र है? तो ये जो गुर्जर जाति की विशेष श्रद्धा का केंद्र है वो है सवाई भोज का मंदिर। बी ऑप्शन इस क्वेश्चन में करेक्ट होगा। कपिल मुनि का मंदिर कहाँ पर स्थित है? कपिल मुनि के मंदिर की अगर बात की जाए तो ये स्थित है कोलायत में। ए ऑप्शन इस क्वेश्चन में करेक्ट होगा। कौन सा सही सुमेलित नहीं है? यहाँ पर सही सुमेलित नहीं है, बादल महल चित्तौड़गढ़ में नहीं है, इसलिए ये सही सुमेलित नहीं है, बाकी ये सारे ही सही सुमेलित हैं। अगला अपना प्रश्न है, चीतर पैलेस के नाम से प्रसिद्ध है। चीतर पैलेस के नाम से प्रसिद्ध उम्मेद भवन है। डी ऑप्शन इसमें करेक्ट होगा। अगला प्रश्न है, पैलेस गोरा बादल महल कहाँ स्थित है? पैलेस गोरा बादल महल स्थित है चित्तौड़गढ़ में। ए ऑप्शन इस क्वेश्चन में करेक्ट होगा। सुपारी महल किस जिले में है? सुपारी महल की बात की जाए तो ये स्थित है जोधपुर जिले में। ए ऑप्शन इस क्वेश्चन में करेक्ट होगा। झाली रानी का मालिया यानी कि महल किस दुर्ग में स्थित है? झाली रानी का मालिया यानी कि महल ये स्थित है चित्तौड़ दुर्ग में। ए ऑप्शन इस क्वेश्चन में करेक्ट होगा। कौन सा महल उदयपुर में नहीं है? वो महल जो उदयपुर में नहीं है उस महल का नाम है जग मंदिर, जो उदयपुर में नहीं है। डी ऑप्शन इस क्वेश्चन में करेक्ट होगा। लालगढ़ एवं अनूप महलों का संबंध किस जिले से है? लालगढ़ एवं अनूप महलों का संबंध जिस जिले से है वो जिला है बीकानेर। बी ऑप्शन इस क्वेश्चन में करेक्ट होगा। उम्मेद भवन पैलेस कहाँ पर स्थित है? उम्मेद भवन पैलेस स्थित है जोधपुर में। बी ऑप्शन इस क्वेश्चन में करेक्ट होगा। राजस्थान के किस स्थान के जलमहल सर्वश्रेष्ठ माने जाते हैं? राजस्थान के वो स्थान जहाँ के जलमहल सर्वश्रेष्ठ माने जाते हैं तो वो है डीग। डी ऑप्शन इस क्वेश्चन में करेक्ट होगा। अगला प्रश्न है, राजस्थान का हृदय स्थल क्या कहा जाता है? किसको कहा जाता है? राजस्थान का हृदय स्थल कहा जाता है अजमेर को। बी ऑप्शन इस क्वेश्चन में करेक्ट होगा। मांगलियावास अजमेर में कल्प वृक्ष मेला कब आयोजित किया जाता है? मांगलियावास अजमेर में जो कल्प वृक्ष मेला आयोजित होता है वो कब आयोजित किया जाता है? तो ये मेला आयोजित किया जाता है श्रावण मास की हरियाली अमावस्या को। बी ऑप्शन इस क्वेश्चन में करेक्ट होगा।
अढ़ाई दिन का झोपड़ा किसके द्वारा बनवाया गया था? किसके द्वारा बनवाया गया था? तो अढ़ाई दिन का झोपड़ा बनवाया गया था कुतुबुद्दीन ऐबक के द्वारा। सी ऑप्शन इस क्वेश्चन में करेक्ट होगा। अजमेर में तारागढ़ पहाड़ी पर चौहान सम्राट पृथ्वीराज तृतीय का स्मारक राष्ट्र को समर्पित कब किया गया था? तो इनका स्मारक राष्ट्र को समर्पित किया गया था तेरह जनवरी उन्नीस सौ छियानवे को। ए ऑप्शन इस क्वेश्चन में करेक्ट होगा। अजमेर की फोय सागर झील का निर्माण हुआ था। अजमेर की फोय सागर झील का निर्माण हुआ था 1891-92 ईस्वी में। सी ऑप्शन इस क्वेश्चन में करेक्ट होगा। अब्दुल्ला खां का मकबरा कहाँ पर स्थित है? अब्दुल्ला खां के मकबरे की अगर बात की जाए तो इनका मकबरा अजमेर में स्थित है। सी ऑप्शन इस क्वेश्चन में करेक्ट होगा। पंचकुंड जहां पांडव कुछ समय तक अज्ञातवास में रहे थे, ये कहाँ पर स्थित है? पंचकुंड जहां पांडव कुछ समय तक रहे थे ये अज्ञातवास में रहे थे और ये स्थित है पुष्कर में। ए ऑप्शन इस क्वेश्चन में करेक्ट होगा। माधोपुर कोंकण तीर्थ कहाँ है? माधोपुर कोंकण तीर्थ कहा जाता है तो ये कोंकण तीर्थ कहा जाता है पुष्कर को। बी ऑप्शन इस क्वेश्चन में करेक्ट होगा। ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती राजस्थान कब आए थे? तो ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती की अगर बात की जाए तो ये राजस्थान आए थे पृथ्वीराज चौहान तृतीय के समय में। बी ऑप्शन इस क्वेश्चन में करेक्ट होगा। सवाई ईश्वरी सिंह की छतरी कहाँ पर स्थित है? सवाई ईश्वरी सिंह की छतरी स्थित है जय निवास उद्यान में। ए ऑप्शन इस क्वेश्चन में करेक्ट होगा। जयपुर में हस्त निर्मित कागज निर्माण हेतु प्रसिद्ध स्थल कौन सा है? हस्त निर्मित कागज निर्माण हेतु प्रसिद्ध स्थल है सांगानेर। बी ऑप्शन इस क्वेश्चन में करेक्ट होगा। अगला प्रश्न है, अतिथियों के स्वागत सत्कार हेतु निर्मित मुबारक महल कहाँ पर स्थित है? अतिथियों के स्वागत सत्कार हेतु निर्मित मुबारक महल जो स्थित है ये महल स्थित है जयपुर में। ए ऑप्शन इस क्वेश्चन में करेक्ट होगा। गुड़िया संग्रहालय कहाँ पर स्थित है? गुड़िया संग्रहालय की अगर बात की जाए तो गुड़िया संग्रहालय स्थित है जयपुर में। सी ऑप्शन इस क्वेश्चन में करेक्ट होगा। केसर बड़ारन का बाग कहाँ स्थित है? केसर बडारण का बाग किसे कहा जाता है? तो ये कहा जाता है रामबाग को। डी ऑप्शन इस क्वेश्चन में करेक्ट होगा। किस शहर के बारे में यह कहावत प्रचलित है कि यहाँ पत्थर के पैर, लोहे का शरीर और काठ के घोड़े पर सवार होकर ही पहुंचा जा सकता है? तो ये शहर है, इस शहर का नाम है जैसलमेर, जहाँ पत्थर के पैर, लोहे का शरीर और काठ के घोड़े के पर सवार होकर ही पहुंचा जा सकता है, ये कहा जाता है जैसलमेर के बारे में। बी ऑप्शन इसमें करेक्ट होगा। अगला प्रश्न है, वह पांच मंजिला भवन जिसका निर्माण कर सिलावटियों ने इसे 1830 ईस्वी में अजमेर के तत्कालीन महाराजा श्री वेरीसाल को भेंट किया था, वह पांच मंजिला इमारत है बादल विलास महल। सी ऑप्शन इस क्वेश्चन में करेक्ट होगा। ग्रेनाइट शहर के नाम से विख्यात कौन सा शहर है? ग्रेनाइट शहर के नाम से विख्यात है जालोर। डी ऑप्शन इस क्वेश्चन में करेक्ट होगा। खगोल शास्त्र के प्रकांड विद्वान ब्रह्मगुप्त तथा महाकवि माध किस जिले से संबंधित है? खगोल शास्त्र के प्रकांड विद्वान हैं ब्रह्मगुप्त गुप्त तथा महाकवि माध, ये राजस्थान के जिस जिले से संबंधित है वह जिला है जालोर। सी ऑप्शन इस क्वेश्चन में करेक्ट होगा। जालोर में योगी राज जालंधरन की सिद्ध तपोभूमि कहाँ स्थित है? यो, योगी राज जालंधरन की जो सिद्ध तपोभूमि है ये जालोर के सीरे मंदिर में स्थित है। ये ऑप्शन इस क्वेश्चन में करेक्ट होगा। राजस्थान का पंजाब किसे कहा जाता है? राजस्थान का पंजाब कहा जाता है सांचौर को, ध्यान रखिएगा, बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है। अगला प्रश्न है, चीनी यात्री हेन सांग कब आया था? चीनी यात्री हेन सांग कहाँ आया था? चीनी यात्री हेन सांग आया था भीनमाल में। ए ऑप्शन इस क्वेश्चन में करेक्ट होगा। अगला प्रश्न है, राजस्थान के ओपन एयर आर्ट गैलरी के नाम से विख्यात है। ओपन एयर आर्ट गैलरी के नाम से जो विख्यात है, जिसे कला दीर्घा भी कहा जाता है, ये विख्यात है शेखावाटी। ए ऑप्शन इस क्वेश्चन में करेक्ट होगा। बैजनाथ रुइया की हवेली किस जिले में स्थित है? बैजनाथ रुइया की हवेली की अगर बात की जाए तो ये हवेली स्थित है सीकर जिले में। ए ऑप्शन इस क्वेश्चन में करेक्ट होगा। सिरोही जिले के चंपा बावड़ी का निर्माण किसने करवाया था? सिरोही जिले में चंपा बावड़ी स्थित है और इस चंपा बावड़ी का निर्माण करवाया गया था चंपा कंवर के द्वारा। बी ऑप्शन इस क्वेश्चन में करेक्ट होगा। संत पीपा की गुफा कहाँ पर स्थित है? संत पीपा की गुफा की अगर बात की जाए तो ये स्थित है टोडा ग्राम टोक में। ये ऑप्शन इस क्वेश्चन में करेक्ट होगा। पुलानी एकादशी का मेला कहाँ लगता है? पुलानी में एक एकादशी का मेला लगता है डिग्गी में। बी ऑप्शन इस क्वेश्चन में करेक्ट होगा। राजस्थान का कश्मीर एवं पूर्व का वेनिस किसे कहा जाता है? तो राजस्थान का कश्मीर एवं पूर्व का वेनिस कहा जाता है उदयपुर को। सी ऑप्शन इस क्वेश्चन में करेक्ट होगा। प्रसिद्ध इतिहासकार फर्ग्यूसन ने किन महलों को राजस्थान के विंडसर महलों की संज्ञा दी है? वो महल जिसे राजस्थान के विंडसर महलों की संज्ञा मिली है वो महल है सिटी पैलेस उदयपुर, जिसे विंडसर महल की संज्ञा इन्होंने दी है। फर्ग्यूसन है इनका नाम, ध्यान रखिएगा। सी ऑप्शन इसमें करेक्ट होगा। वाणी विलास महल किसे कहते हैं? वाणी विलास महल कहते हैं सज्जनगढ़ पैलेस को। ए ऑप्शन इस क्वेश्चन में करेक्ट होगा। बांसदरा पहाड़ी पर स्थित महल कौन सा है? बांसदरा पहाड़ी पर स्थित जो महल है उस महल का नाम है सज्जनगढ़ पैलेस। सी ऑप्शन इस क्वेश्चन में करेक्ट होगा। ध्यान भी रखिएगा, ये बांसदरा पहाड़ी पर स्थित है और इस महल का नाम है सज्जनगढ़ पैलेस। अगला प्रश्न है, बागोर की हवेली का निर्माण किसके द्वारा करवाया गया था? बागोर की हवेली का जो निर्माण करवाया गया था, इसका निर्माण करवाया गया था श्री अमरचंद बड़वा के द्वारा। ये ऑप्शन इस क्वेश्चन में करेक्ट होगा। बांसवाड़ा जिले के मेले कौन कौन से हैं? कौन कौन से मेले वहां पर लगते हैं? तो वहां पर घोटिया अम्बा का मेला लगता है, कल्ला जी का मेला लगता है, मानगढ़ धाम का मेला लगता है, सभी मेले वहां पर लगते हैं, इसलिए डी ऑप्शन इसमें करेक्ट होगा। अगला प्रश्न है, कालिंजर कहाँ स्थित है? कालिंजर स्थित है हिरन नदी के किनारे। बी ऑप्शन इस क्वेश्चन में करेक्ट होगा।
भारत का मक्का किसे कहा जाता है? भारत का मक्का कहा जाता है अजमेर को। सी ऑप्शन इस क्वेश्चन में करेक्ट होगा। सावन भादो महल कहाँ पर स्थित है? सावन भादो महल की अगर बात की जाए तो ये स्थित है शाहबाद दुर्ग बारह में। सी ऑप्शन इस क्वेश्चन में करेक्ट होगा। दिल्ली के लाल किले की शैली से निर्मित दुर्ग कौन सा है? लाल किले की शैली में निर्मित जो दुर्ग है उस दुर्ग का नाम क्या है? तो ये दुर्ग है नाहरगढ़ दुर्ग बारह। ए ऑप्शन इस क्वेश्चन में करेक्ट होगा। कपिल धारा तीर्थ कहाँ पर स्थित है? कपिल धारा तीर्थ की अगर बात की जाए तो कपिल धारा तीर्थ स्थित है किशनगंज बारह में। सी ऑप्शन इस क्वेश्चन में करेक्ट होगा। धनुष लीला नामक त्योहार मनाया जाता है। धनुष लीला नामक त्योहार की अगर बात की जाए तो ये त्योहार मनाया जाता है अटरू बारह में। बी ऑप्शन इस क्वेश्चन में करेक्ट होगा। अगला प्रश्न है, रानी भटियानी का मेला आयोजित किया जाता है, यानी कि रानी भटियानी का मेला आयोजित कहाँ पर होता है? तो इसका मेला आयोजित किया जाता है जासोल बाड़मेर में। ये ऑप्शन इस क्वेश्चन में करेक्ट होगा। मारवाड़ का लघु माउंट आबू कौन सा है? मारवाड़ का लघु माउंट आबू है पिपलाद बाड़मेर। बी ऑप्शन इस क्वेश्चन में करेक्ट होगा। नकोड़ा तीर्थ मेवनगर किस संप्रदाय का है? नकोड़ा तीर्थ मेवनगर जिस संप्रदाय का तीर्थ है ये ये तीर्थ है जैन संप्रदाय का। ये ऑप्शन इस क्वेश्चन में करेक्ट होगा। उषा मंदिर कहाँ स्थित है? उषा मंदिर की अगर बात की जाए तो उषा मंदिर स्थित है असला में। ए ऑप्शन इस क्वेश्चन में करेक्ट होगा। अगला प्रश्न है, जसवंत थड़ा निर्मित करवाया गया था। जसवंत थड़ा किसके द्वारा निर्मित करवाया गया था? जसवंत थड़ा निर्मित करवाया गया था राजा सरदार सिंह के द्वारा। सी ऑप्शन इसमें करेक्ट होगा। देश का पहला हेरिटेज होटल कौन सा है? देश के पहले हेरिटेज होटल की अगर बात की जाए तो इसका पहला हेरिटेज होटल है अजीत भवन। ए ऑप्शन इसमें करेक्ट होगा। जोधपुर के शासकों की छतरियां बनी है। जोधपुर के शासकों की छतरियां बनी है मंडोर में। बी ऑप्शन इस क्वेश्चन में करेक्ट होगा। प्रहरी मीनार के नाम से संबोधित किया जाता है। प्रहरी मीनार के नाम से संबोधित किया जाता है एक थंबा महल को। सी ऑप्शन इस क्वेश्चन में करेक्ट होगा। जोधपुर में शहीद स्मारक पर प्रतिवर्ष शहीद मेला किस तिथि को लगता है? शहीद स्मारक पर प्रतिवर्ष शहीद मेला जो लगता है ये जिस तिथि को लगता है उस तिथि का नाम है भादव सुदी दशमी को। डी ऑप्शन इस क्वेश्चन में करेक्ट होगा। भादव का मतलब भाद्रपद होता है। डी ऑप्शन इसमें करेक्ट होगा। अगला प्रश्न है 1348 ईस्वी में यादव वंश के शासक अर्जुन पाल द्वारा करौली शहर बसाया गया था। अर्जुन पाल द्वारा करौली शहर बसाया गया था भद्रावती नदी के किनारे। बी ऑप्शन इस क्वेश्चन में करेक्ट होगा। अंजनी माता की हनुमान जी को स्तनपान कराई हुई भारत की एकमात्र मूर्ति कहाँ पर है? अंजनी माता के द्वारा हनुमान जी को स्तनपान कराते हुए एकमात्र मूर्ति भारत में है और ये मूर्ति है करौली में। सी ऑप्शन इस क्वेश्चन में करेक्ट होगा। अगला प्रश्न है, हरमुख विलास महल कहाँ पर स्थित है? हरमुख विलास महल स्थित है करौली में। बी ऑप्शन इस क्वेश्चन में करेक्ट होगा। राजस्थान के कानपुर एवं शैक्षिक नगर नगरी के नाम से कौन सा शहर विख्यात है? तो राजस्थान के कानपुर एवं शैक्षिक नगर के नाम रूप में विख्यात है कोटा।
ए ऑप्शन इस क्वेश्चन में करेक्ट होगा। अगला प्रश्न है, वल्लभ संप्रदाय के प्रथम महाप्रभु प्रभु की पीठिका यानी कि मथुराधीश मंदिर कहाँ पर स्थित है? वल्लभ संप्रदाय के महाप्रभु की प्रमुख पीठिका और मथुराधीश मंदिर स्थित है कोटा में। ए ऑप्शन इस क्वेश्चन में करेक्ट होगा। सहस्त्र शिवलिंग कहाँ पर स्थित है? ये स्थित है कसवा के शिव मंदिर में। बी ऑप्शन इस क्वेश्चन में करेक्ट होगा। शिव मंदिर राज्य का प्रथम यातायात पार्क कहाँ पर स्थित है? शिव मंदिर राज्य का प्रथम यातायात पार्क जो स्थित है ये स्थित है कोटा में। डी ऑप्शन इस क्वेश्चन में करेक्ट होगा। अगला अपना प्रश्न है, अभेड़ा महल कहाँ पर स्थित है? अभेड़ा महल कोटा में स्थित है। बी ऑप्शन इस क्वेश्चन में करेक्ट होगा। पद्मा पीर की छतरी कहाँ पर स्थित है? पद्मा पीर की छतरी कोटा में स्थित है। डी ऑप्शन इस क्वेश्चन में करेक्ट होगा। बूंदी के राजप्रसाद में स्थित महल जिसमें बूंदी नरेशों का राजतिलक होता था कौन सा है? राजप्रसाद में स्थित वो महल जिसमें बूंदी नरेशों का राजतिलक होता था तो उस महल का नाम है रतन दौलत दूरी खाना। ए ऑप्शन इस क्वेश्चन में करेक्ट होगा। वह स्थान जहां महाराव राजा उम्मेद सिंह संन्यास ग्रहण करने के बाद रहा करते थे वह स्थल है शिकार बुर्ज, जहां पर महाराव राजा उम्मेद सिंह संन्यास ग्रहण करने के बाद रहा करते थे। डी ऑप्शन इस क्वेश्चन में करेक्ट होगा। अगला प्रश्न है, बूंदी स्थित रानी जी की बावड़ी जो बावड़ियों का सिरमौर है का निर्माण किसके द्वारा करवाया गया था? रानी जी की बावड़ी के निर्माण की अगर बात की जाए तो ये करवाया गया था रानी नातावन जी ने इसका निर्माण करवाया था। ए ऑप्शन इस क्वेश्चन में करेक्ट होगा। अगला प्रश्न है, बूंदी के दिवंगत राजाओं का समाधि स्थल कहाँ पर है, यानी उनकी छतरियां कहाँ पर है? तो वो है शारबाग में। बी ऑप्शन इस क्वेश्चन में करेक्ट होगा। डी ऑप्शन इस क्वेश्चन में करेक्ट होगा। तो दोस्तों ये थे राजस्थान जीके के मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो इसे लाइक कीजिएगा और इन वीडियो के क्वेश्चंस का पीडीएफ आप हमारी वेबसाइट से डाउनलोड कर सकते हो। Thank you so much, thanks for watching.